दोस्तों नमस्कार। ओवर एक्सर्शन, जी हाँ, ओवर एक्सर्शन का जो को ध्यान में रखते हुए जो BCCI ने गाइडलाइंस जारी की थी उसका कितना इंपैक्ट हो रहा है, कितना असर हो रहा है, क्योंकि भविष्य में भारतीय खिलाड़ियों को सात जून से होने वाले WTC के फाइनल में उतरना है जो ओवल में खेला जाएगा। और इसके अलावा इसी वर्ष जो है एक World Cup का जो आयोजन है, वनडे World Cup का, वो भी भारत में होना है। तो खिलाड़ी ओवर एक्सर्ट ना हो, आईपीएल का के दुष्परिणाम सामने ना आए, बल्कि इससे एक पॉजिटिव वे में उनकी तैयारी हो, इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए युद्ध स्तर पर प्रयास किए गए हैं BCCI की ओर से। और वहीं बॉलर्स को खास तौर पर हिदायतें भी दी गई हैं। सेकंड हाफ में कहा गया है ज़रूर वो नेट्स पर अपना समय गुजारें, समय बिताएं, और शुरू में उनको कहा गया है कि बस दिन भर में कोशिश करें कि चार ही ओवर करें। यदि मैच है आपका तो मैच वाले दिन चार ओवर करें, और अगर आपको चार ओवर करने का मौका दिया जाता है तो उसके अलावा दिन भर में आप गेंदबाजी ना करें, नेट्स पर थोड़ा सा परहेज करें, दूरी बनाकर रखें। तो ये सब बातें कही गई हैं। और हफ्ते में ये भी राय दी गई थी कि 200 गेंदें, 175 से 200 गेंदें ही फेंकें, इससे ज़्यादा ना फेंकें। भारत अरुण ने, जो कि पूर्व भारतीय टीम के कोच रहे हैं और WTC का फाइनल जो न्यूजीलैंड के खिलाफ खेला गया था पहला आयोजन, उसमें भी वो भारतीय टीम के कोच थे, उन्होंने भी इस बात का समर्थन किया है। और वहीं ऑप्शनल प्रैक्टिस जब होती है उसमें आप परहेज कर सकते हैं और ज़रूरी नहीं कि आपको रोज़ प्रैक्टिस करनी है, ये भी BCCI की तरफ से कहा गया है। और वहीं Rohit Sharma ने कहा ठीक है, ये सारी बातें अपनी जगह पर हैं, लेकिन फ्रेंचाइजी ओनर अपने तरीके से जा, इन चीज़ों को चलाना चाहता है, अमूमन चलाता चलाना चाहता है। और वहीं खिलाड़ियों पर बहुत कुछ निर्भर करता है कि वो इसका समाधान किस तरीके से हल निकालें। वहीं Mohammed Shami ने एक अच्छी बात कही है, उनका कहना है कि WTC Final, उनकी व्यक्तिगत राय है ये कि WTC Final और वनडे का जो World Cup है अभी उसमें काफ़ी समय है और कल क्या होगा पता नहीं। Workload जो है अपनी जगह पर है, आपको स्मार्ट स्मार्ट cricket खेलना होगा, यानी एक तरह से राहुल द्रविड़ जैसा कहते हैं वैसा ही उन्होंने अपनी बात, उनकी बात को दोहराया है। और उनका ये भी कहना है कि उन्हें अपने शरीर के बारे में पता है, हर खिलाड़ी अपने शरीर की क्षमताओं के बारे में जानता है कि किसका शरीर कितना workload ले सकता है, और इसके बाद ही कुछ फैसला इस बारे में किया जा सकता है। लेकिन उनका यह भी कहना है कि सीरीज दर सीरीज जो है ये सारी चीज़ें मायने रखती हैं और उनको इस बारे में कोई ना कोई हल निकालना होगा सभी खिलाड़ियों को, और उनको उन पर बहुत कुछ निर्भर करेगा, ये सब कुछ खिलाड़ी पर ही निर्भर करता है। आप कितना इत्तेफाक रखते हैं Mohammed Shami की इन बातों से? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।